तो आज हम लोग बात करने वाले हैं रिसेंटली ही 2024 में रिलीज़ हुई मूवी Fighter के बारे में। इस मूवी की डायरेक्शन Siddharth Anand ने की है और ये एक फुल एक्शन पैक्ड मूवी है। और इसके लीड एक्टर्स की बात करें तो इसमें Hrithik Roshan, Deepika Padukone, Anil Kapoor और करण सिंह ग्रोवर जैसे बड़े बड़े एक्टर्स देखने को मिलते हैं। पर अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। So now with that being said चलिए चलते हैं अपनी मूवी की तरफ़। मूवी की शुरुआत पाकिस्तान से होती है, जहाँ पर हम जैश ए मोहम्मद नाम के एक टेररिस्ट ग्रुप के लीडर अजहर अख्तर को देखते हैं। अजहर अख्तर एक काफ़ी बड़ा टेररिस्ट था और वो अपने कई सारे और साथियों के साथ मिलकर इंडिया पर एक बड़ा सा अटैक प्लान कर रहा था। और इस बार ये लोग श्रीनगर के एक एयरबेस को टारगेट कर रहे थे। अब कहानी यहाँ से जाती है इंडिया की तरफ़, जहाँ पर हम श्रीनगर के एयर बेस में कई सारे भारतीय जवानों को देखते हैं। यहाँ पर हमें पैटी, मिनी, रॉकी, सरताज और इनके कई और साथी दिखाए जाते हैं। यहाँ पर हमें यह बताया जाता है कि रॉकी इन सबका लीडर है और ये सभी लोग रॉकी के अंडर ही काम करते हैं। फिर रॉकी इन सबको एक जगह पर इकट्ठा करता है और बोलता है कि तुम सबको यहाँ पर इसलिए लाया गया है ताकि तुम लोग इस एयर बेस की रक्षा कर पाओ। और ऐसा इसलिए क्योंकि इंडियन इंटेलिजेंस को कहीं से ये भनक लगी है कि पाकिस्तान बहुत जल्द इस एयर बेस पर हमला करने वाला है और इसमें जैश ए मोहम्मद ग्रुप भी शामिल होगा। तो ये सभी लोग यहाँ पर अपने अपने Fighter प्लेन में बैठते हैं और जंग की तैयारी में लग जाते हैं। अब इस मूवी के हिसाब से पैटी इंडिया का नंबर वन आर्मी पायलट है, पर कहीं ना कहीं रॉकी पैटी को पसंद नहीं करता। वो ये समझता है कि पैटी किसी भी चीज़ के काबिल नहीं है और वो उसे एक बहुत बड़ी गलती का जिम्मेदार भी मानता है। मगर वो गलती क्या है, वो हमें अभी बताया नहीं जाता। अब कुछ दिनों के बाद हम पैटी और मिनी को एक दूसरे से बात करते हुए देखते हैं। यहाँ पर मिनी पैटी से पूछती है कि तुम इतना शांत क्यों रहते हो? तब पैटी बताता है कि आज से लगभग तीन साल पहले मेरे फियांसे की एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मौत हो गई और उस हादसे के बाद से मैं शांत रहना ही पसंद करता हूँ। तब मिनी भी यहाँ पर अपनी स्टोरी बताती है। वो बोलती है कि मेरे आर्मी में जाने के सपने को मेरे पेरेंट्स बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करते थे, पर वो जैसे तैसे उनसे लड़ झगड़ कर आर्मी में आ ही गई और अब उसका और उसके पेरेंट्स का कोई भी नाता नहीं है। अब एक दूसरे की कहानी जानने के बाद ये दोनों एक दूसरे को थोड़ा बहुत पसंद करने लगे थे। फिर हम एक पाकिस्तानी टेररिस्ट मजीद खान को देखते हैं, जो कि 100 किलो आरडीएक्स लेकर इंडिया के कश्मीर में घुस जाता है। पर इंडियन आर्मी को इस बारे में ऑलरेडी इंफॉर्मेशन थी तो वो लोग मजीद खान को ऑन द स्पॉट ही पकड़ लेते हैं। फिर जब ये खबर श्रीनगर के एयरबेस में पहुँचती है तो वहाँ पर पैटी और उसके साथी काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं और ये समझने लगते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान की एक बड़े अटैक को रोक लिया है। अब एक बार तो इन्होंने हमले को रोक लिया, पर पाकिस्तान के ऐसे ही और हमलों से बचने के लिए सीआरपीएफ के कई सारे जवान कश्मीर की तरफ़ बढ़ जाते हैं। पर उन सैनिकों से कुछ ही दूरी पर हम अजहर अख्तर और उसके एक साथी को एक गाड़ी में देखते हैं। यहाँ पर अजहर अख्तर अपने साथी से बोलता है कि अगर तुमने उन जवानों को मार दिया तो तुम्हें ज़रूर जन्नत नसीब होगी, और ये बोलकर वो उस गाड़ी से उतर जाता है। फिर वो गाड़ी सीधा उन जवानों की गाड़ियों में घुस जाती है, और क्योंकि उस गाड़ी में 250 से 300 किलो आरडीएक्स पड़ा था तो इसलिए वहाँ पर एक बहुत बड़ा धमाका होता है। और हमें यह बताया जाता है कि इस हमले में 60 से भी ज़्यादा सैनिकों की जान चली गई।
अब जब ये खबर रॉकी और उसकी टीम के पास पहुँचती है तो ये सुन उन्हें बहुत दुख होता है और साथ ही साथ बहुत गुस्सा भी आता है। साथ में उन्हें एक वीडियो भी मिलती है जिसमें हम उसी टेररिस्ट को देखते हैं जिसने इस हमले को अंजाम दिया था। और उस वीडियो में वो कह रहा था कि इन सैनिकों को मारकर मैं जन्नत जाऊँगा। फिर इन सभी के पास एक रॉ एजेंट आता है। वो बोलता है कि मैं अपने साथ कुछ आतंकवादियों की इंफॉर्मेशन लाया हूँ, पर मैं कौन हूँ वो मैं तुम्हें नहीं बताऊँगा। वो यहाँ इन सभी को बताता है कि जैश ए मोहम्मद का असली प्लान यही था और जो मजीद खान उन्हें आरडीएक्स के साथ मिला था, वो दरअसल इस प्लान का ही एक हिस्सा था। वो फिर इन्हें अजहर अख्तर के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देता है और बोलता है कि ये सब उसी का किया कराया है। तो फिर रॉकी पैटी को ये ऑर्डर देता है कि तुम दिल्ली जाओ और एनएसए के मेंबर्स से बात करके ये डिसाइड करो कि अब आगे क्या करना है। पैटी दिल्ली जाता है और वहाँ पर यह डिसाइड होता है कि ये सभी लोग पाकिस्तानी आतंकवादियों पर एयर स्ट्राइक से हमला करेंगे। और यहाँ पर इन्हें ये स्ट्रिक्ट ऑर्डर भी मिलता है कि पाकिस्तान के किसी भी आम नागरिक को इसमें शामिल नहीं करा जाएगा और मारा जाएगा तो केवल उन आतंकवादियों को। अब इन्हें कहीं से ये इन्फॉर्मेशन मिलती है कि जैश ए मोहम्मद के बहुत सारे मेंबर्स पठानकोट में छुपे हुए हैं और उनके पास कई सारे खतरनाक हथियार भी हैं। तो ये डिसाइड करते हैं कि ये लोग अपने अपने प्लेन में बैठेंगे और पठानकोट के ऊपर जाकर वहाँ पर जैश ए मोहम्मद के साथियों पर हमला करेंगे। बिल्कुल ऐसा ही होता है और ये लोग अपने अपने प्लेन में बैठकर पाकिस्तान के लिए निकल जाते हैं। फिर पठानकोट के ऊपर आकर इनकी एयर स्ट्राइक चालू होती है और इसमें कई सारे जैश ए मोहम्मद के मेंबर्स मारे जाते हैं। मगर जैश ए मोहम्मद का लीडर अजहर अख्तर अभी भी ज़िंदा था। तभी पाकिस्तानी आर्मी को ये इन्फॉर्मेशन मिलती है कि इंडिया ने पठानकोट पर हमला कर दिया है। तो पाकिस्तान के कई सारे Fighter प्लेन्स भारत के जवानों पर हमला बोल देते हैं। तब हम देखते हैं कि भारत के जवानों में से मोस्टली जवान वापस इंडिया पहुँच चुके थे, मगर इनमें पैटी और उसका दोस्त सरताज अभी भी पाकिस्तान के अंदर ही थे। फिर हम पाकिस्तानी Fighter प्लेन्स को देखते हैं, जिनमें से एक प्लेन में बैठा था रेड नोज़ नाम का एक जवान, और ये पाकिस्तान का नंबर वन आर्मी पायलट था। अब रेड नोज़ पैटी और सरताज के पास पहुँचता है और सरताज पर बस हमला करने ही वाला होता है कि तभी पैटी उसके पीछे जाता है और उसके प्लेन को हमले के लिए लॉक कर देता है। और वो रेड नोज़ से बोलता है कि अगर तुमने उसे मारा तो मैं तुम्हें मार दूँगा। अब ये सुनकर रेड नोज़ सरताज को नहीं मारता और ये लोग सक्सेसफुली इंडिया में वापस आ जाते हैं। अब कुछ दिन बीतते हैं और हम देखते हैं कि पाकिस्तान के कई सारे Fighter प्लेन्स इंडिया में घुस चुके थे और वो जम्मू एंड कश्मीर में तबाही मचा रहे थे। अब जैसे ही ये खबर इंडियन सैनिकों के पास पहुँचती है तो वो तुरंत प्लेन्स लेकर इस हमले वाली जगह पर आ जाते हैं। मगर इंडियन जवानों के वहाँ पहुँचते ही पाकिस्तान के प्लेन्स वहाँ से भागने लगते हैं। ये देखकर हमारे सोल्जर्स को काफ़ी कंफ्यूजन होती है और वो लोग पाकिस्तानी प्लेन्स का पीछा करना शुरू कर देते हैं। अब चलते चलते पाकिस्तानी प्लेन्स तो पाकिस्तान में घुस जाते हैं, मगर क्योंकि इंडियंस के पास पाकिस्तान में घुसने की परमिशन नहीं थी तो वो लोग बॉर्डर पर ही रुक जाते हैं। अब पैटी यहाँ पर पाकिस्तान में घुसने की परमिशन माँगता है, मगर कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से उसकी आवाज़ उसके सीनियर्स तक पहुँचती ही नहीं है। तब पैटी सरताज से बात करते हुए बोलता है कि इनके हमलों की कीमत इन्हें चुकानी पड़ेगी और मैं पाकिस्तान में घुस रहा हूँ।
सरताज उसे ऐसा करने के लिए मना करता है, पर तब पैटी बोलता है कि अगर तुम्हें नहीं आना तो मत आओ, मैं तो जाऊँगा। तब ये सुनकर सरताज भी उसके साथ चलने के लिए मान जाता है और पैटी और सरताज के साथ इनका एक और साथी बैश पाकिस्तान में एंटर कर जाते हैं। पर ये तीनों जैसे ही पाकिस्तान में घुसते हैं, तब रेड नोज़ अपने कई और साथियों के साथ अपने प्लेन्स में इन तीनों का पीछा करना शुरू कर देता है। यहाँ पर हमें यह बताया जाता है कि यह दरअसल रेड नोज़ की ही चाल थी कि वो किसी तरह इंडियन सैनिकों को पाकिस्तान में ले आए। फिर रेड नोज़ सरताज के प्लेन पर हमला करता है और उस प्लेन में वहाँ पर आग लग जाती है। अब पैटी वहाँ से बच के निकल जाता है, मगर सरताज और बैश दोनों प्लेन से कूदते हैं और पैराशूट से पाकिस्तान के अंदर ही लैंड कर जाते हैं। अब ये देख कि उसके दोनों दोस्त पाकिस्तान में ही रह गए हैं, पैटी को यहाँ पर बहुत दुख होता है। फिर हम रॉकी और पैटी को एक दूसरे से बात करते हुए देखते हैं, जहाँ पर रॉकी पैटी को बहुत सुनाता है और बोलता है, जब तुम्हारे पास परमिशन नहीं थी तो तुम पाकिस्तान में घुसे ही क्यों? पर यहाँ पर पैटी रॉकी को कोई भी जवाब नहीं देता और खड़ा खड़ा उसकी बात बस सुनता ही रहता है। और यहाँ पर फाइनली ये डिसाइड होता है कि पैटी को इस टीम से निकाल दिया जाएगा और उसका ट्रांसफ़र हैदराबाद के एक ट्रेनिंग कैंप में करा जाएगा। अब सीन यहाँ से चेंज होता है और हम हैदराबाद में पैटी को देखते हैं, जो कि ट्रेनिंग कैंप में अपने से जूनियर्स को ट्रेनिंग दे रहा था। मगर यहाँ पर वो पूरे टाइम एक गिल्ट में रहता था कि सरताज और बैश के साथ जो भी हुआ, वो सब मेरी ही गलती है। तो वो अल्टीमेटली ये डिसाइड करता है कि वो अपनी पोस्ट से इस्तीफा दे देगा और आर्मी को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ देगा। पर तब उसके सीनियर यहाँ पर उसे एक एडवाइस देते हैं। वो बोलते हैं कि तुम्हें ऐसा डिसीज़न इतनी जल्दी नहीं लेना चाहिए। तुम कुछ दिन के लिए घर जाओ और ठंडे दिमाग से इस बारे में सोचो। पैटी उनकी बात मानता है और कुछ दिन के लिए कश्मीर में अपने घर पर जाता है और वो पूरे समय यहाँ पर उस डिसीज़न के बारे में ही सोच रहा होता है। मगर एक दिन वो यहाँ पर टीवी में देखता है कि सरताज और बैश दोनों पाकिस्तान में ज़िंदा थे और इंडिया के बहुत प्रेशराइज करने के बाद पाकिस्तान ने यह डिसाइड करा है कि वो लोग इन दोनों को इंडिया को वापस सौंप देंगे। ये सुनकर पैटी वहाँ से सीधा श्रीनगर एयरबेस पहुँचता है और वहाँ पर सब लोग इस खबर को सुनकर बहुत ज़्यादा खुश थे। फिर कुछ देर बाद वहाँ पर एक हेलीकॉप्टर लैंड करता है, मगर उसमें से केवल एक स्ट्रेचर ही निकलता है और उस स्ट्रेचर पर मौजूद थी बैश की टुकड़ों में बिखरी हुई लाश। ये देखकर सब लोग यहाँ पर चौंक जाते हैं और सभी बहुत दुखी होते हैं। तो फिर ये लोग अपने दोस्त का बदला लेने के लिए पाकिस्तान पर हमला करने का डिसाइड करते हैं। दूसरी तरफ़ पाकिस्तान में हम सरताज को देखते हैं, जिसे पाकिस्तानी आर्मी ने यहाँ पर बंदी बनाकर रखा था और उसे यहाँ पर बहुत टॉर्चर करा जा रहा था। फिर यहाँ सरताज के पास अजहर अख्तर आता है और उसे बताता है कि जो रॉ एजेंट तुम्हारे पास इंफॉर्मेशन लेकर आया था, वो दरअसल मेरा ही आदमी है और जो तुम्हारे साथी वहाँ पर मेरे खिलाफ प्लान कर रहे हैं, उसके बारे में एक एक डिटेल मुझे बताई जा रही है। और अजहर अख्तर को उस एजेंट से ये इन्फॉर्मेशन मिली है कि इंडियन एयरफोर्स रात में पाकिस्तान पर हमला करने वाली है। फिर सीन यहाँ से जाता है श्रीनगर एयरबेस की तरफ़, जहाँ पर हम हमारे सैनिकों के साथ साथ उसी रॉ एजेंट को भी देखते हैं जिसकी बात अजहर अख्तर कर रहा था। मगर यहाँ पर हमें यह पता लगता है कि वो एजेंट दरअसल है इंडिया के साथ ही, और वो अजहर अख्तर को ये झूठी खबर दे रहा है कि इंडिया रात में हमला करेगा, जबकि इंडियन एयरफोर्स सुबह को ही हमला करने वाली है। तो फिर सभी सैनिक हमला करने के लिए पाकिस्तान की तरफ़ बढ़ते हैं, मगर पैटी को यहाँ पर इस हमले में शामिल होने की परमिशन नहीं मिलती। फिर जब बाकी सैनिक पाकिस्तान में पहुँचते हैं तो एक प्लेन में से कई सारे सैनिक नीचे उतरते हैं और अजहर अख्तर के साथियों से लड़ना शुरू करते हैं। यहाँ पर इंडियन फोर्स के दो हेलीकॉप्टर्स और एक बड़ा सा प्लेन आया था और इनका बेसिक प्लान था कि ये लोग सरताज को वहाँ से उठाएँगे और उसे वहाँ से वापस इंडिया में ले आएँगे। अब पहले तो भारतीय सैनिक पाकिस्तानी आतंकवादियों को मार रहे होते हैं, मगर फिर यहाँ पर एंट्री होती है अजहर अख्तर की। उसके हाथ में एक मिसाइल लॉन्चर था और वो उससे इंडिया के एक हेलीकॉप्टर पर हमला करता है और इस हमले में कई सारे इंडियन सैनिक मारे जाते हैं। तभी वहाँ पर पाकिस्तान के कई सारे Fighter प्लेन्स भी आते हैं और वो लोग भारतीय सैनिकों को मारना शुरू कर देते हैं। अब ये देख एयरबेस में पैटी वहाँ पर जाने की परमिशन माँगता है, पर उसके सीनियर्स उसे परमिशन देने से साफ़ साफ़ इनकार कर देते हैं। तब रॉकी यहाँ पर पैटी का साथ देता है और अपने सीनियर से रिक्वेस्ट करता है कि इसे वहाँ पर जाने दीजिए और उसके साथ साथ मैं भी वहाँ पर जाऊँगा। तो अब रॉकी की बात सुनकर उसके सीनियर्स मान जाते हैं और ये दोनों अपने अपने एयरप्लेन्स में बैठकर पाकिस्तान की तरफ़ निकल जाते हैं। पर इन दोनों के वहाँ पहुँचने से पहले ही रास्ते में इनका सामना होता है रेड नोज़ से। रेड नोज़ यहाँ पर अपने प्लेन में आता है और इन दोनों से लड़ने लगता है। ये लड़ाई कुछ देर चलती है, मगर अंत में रॉकी और पैटी दोनों अपने प्लेन से कूद जाते हैं और उनके प्लेन सीधा रेड नोज़ के प्लेन में जाकर टकराते हैं। इससे वहाँ पर एक काफ़ी बड़ा धमाका होता है और इसमें रेड नोज़ मारा जाता है। और फिर रॉकी और पैटी अपने पैराशूट्स की मदद से उसी जगह पर लैंड करते हैं जहाँ पर इंडियंस जैश ए मोहम्मद से लड़ रहे थे। अब वहाँ पहुँच पैटी का सबसे पहले सामना होता है अजहर अख्तर से। वो वहाँ उससे लड़ता है, मगर अंत में वो उसे कार से बाँध देता है और वो कार फुल स्पीड में एक जगह से टकरा जाती है और इस एक्सप्लोजन में अजहर अख्तर भी मारा जाता है। फिर ये लोग वहाँ के सभी आतंकवादियों को मारते हैं और उस जगह को खाली कर देते हैं और अंत में ये लोग सरताज को एक हेलीकॉप्टर में बिठाते हैं और पाकिस्तान से वापस भारत में ले आते हैं। तो सरताज फाइनली इंडिया आ चुका था और यहाँ पर हम रॉकी को देखते हैं जो कि पैटी से बोलता है कि मुझे माफ़ कर दो। तब यहाँ पर हमें उस गलती के बारे में बताया जाता है जिसकी बात रॉकी ने मूवी की शुरुआत में करी थी। दरअसल रॉकी की एक छोटी बहन थी जिसका नाम था नैना और नैना पैटी की फियोन्से भी थी। जी हाँ ये वही लड़की है जिसकी बात उसने मूवी की शुरुआत में मिनी से करी थी। नैना भी एक आर्मी पायलट थी और वो पैटी की ही टीम में थी। मगर एक दिन एक मिशन पर एक हेलीकॉप्टर हादसे में नैना की मौत हो गई और तब से रॉकी उसकी बहन की मौत का जिम्मेदार पैटी को ही मानता है। मगर आज के मिशन के बाद रॉकी ये समझ गया है कि उसकी मौत एक हादसा था और पैटी उसका जिम्मेदार नहीं है। ये दोनों आपस में गले मिलते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी Fighter movie की पूरी कहानी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और फ्यूचर में ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।